अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हीना और वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। क्या आप भी बहुत सालों से इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं? ट्रीटमेंट करवाते हुए आप थक चुके हैं, आपने काफ़ी इंजेक्शंस, मेडिसिन्स खाई है, आईयूआई, आईवीएफ जैसे साइकिल्स भी आपके फेल हो चुके हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह पे आए हैं। मैं हूं हीना फरीदी और मेरे अंडर कंसल्टेशन गाइडेंस के थ्रू या वीडियोस को वॉच करते हुए अब तक लाखों महिलाओं ने हेल्दीली हेल्दी बेबीज़ को डिलीवर किया है। मैं अपने चैनल पे डेली वो टेस्टिमनीज भी अपलोड करती हूँ, अगर आप देखना चाहते हैं तो वीडियोस को वॉच करने के साथ साथ आप कम्युनिटी पोस्ट और मेरा इंस्टाग्राम पेज भी देख सकते हैं, जहाँ पे आपको हमारे हैप्पी पेशेंट्स के बेबीज़ और पेशेंट्स की पिक भी दिखेगी। आज के इस वीडियो में हम तीन ऐसे पावरफुल हर्ब्स के बारे में बात करेंगे जो अल्टीमेटली आपकी फर्टिलिटी को बूस्ट करने के साथ-साथ आपको और भी हेल्थ बेनिफिट्स देते हैं, जैसे कि आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करते हैं और आपको कंसीव करने में मदद करते हैं। तो वो कौन से ऐसे तीन पावरफुल हर्ब्स हैं, आइए हम उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पावरफुल हर्ब है आयुर्वेद में जो फर्टिलिटी को बढ़ाता है मेल और फीमेल में, वो है शतावरी, जिसको अस्परागस भी कहते हैं। शतावरी रूट का जो पाउडर होता है ये मेल और फीमेल की फर्टिलिटी को बढ़ाने में काफ़ी सक्षम है। ये एनहेंस करता है आपके म्यूकस मेम्ब्रेन्स को, यानी कि जो फीमेल के अंदर ओवुलेशन का प्रोसेस है ये उसको इन्हांस करता है, ओवुलेशन होने में हेल्प करता है, एग क्वालिटी को भी ये बेटर करता है। और अगर किसी फीमेल में ओवुलेशन होता है तो ऑटोमेटिकली उनका सर्वाइकल म्यूकस भी बनना शुरू हो जाता है। तो सर्वाइकल म्यूकस बनना क्यों इम्पॉर्टेंट है कंसीव करने के लिए? अगर किसी फीमेल के अंदर सर्वाइकल म्यूकस बनेगा, वो तभी बनता है जब वो फीमेल ओवुलेट कर रही होती है। तो जब ओवुलेशन होता है और सर्वाइकल म्यूकस प्रोड्यूस होता है तो इसी सर्वाइकल म्यूकस से क्या होता है, आपके जो पार्टनर के स्पर्म्स है उनको हेल्दी एनवायरनमेंट मिलता है स्टे करने के लिए, और उसी में से वो स्विम करके ऊपर जाते हैं ताकि वो एग को फर्टिलाइज कर सके। तो इन दोनों का तालमेल बैठने के लिए फीमेल का ओवुलेट होना, सर्वाइकल म्यूकस बनना और उसी टाइम पे कांटेक्ट रहने से प्रेगनेंसी के चांसेस जो है और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जिन फीमेल्स के अंदर हार्मोन डिस्टर्ब है, शतावरी उनको बैलेंस करने की भी क्षमता रखता है। ये टोन और नरिश करता है फीमेल के रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को, और मेल की सीमन क्वालिटी को बढ़ाने में भी शतावरी का काफ़ी अच्छा योगदान है। तो जितने भी कपल्स ट्राई कर रहे हैं, काफ़ी साल हो चुके हैं शादी को, तो आप शतावरी यानी अस्परागस को इस्तेमाल करके देख सकते हैं। 5 ग्राम आपको दिन भर में यूज़ करना होता है। मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक आप वाटर या मिल्क के साथ में ले सकते हैं। आप आधे कप मिल्क या वाटर के अंदर 5 ग्राम शतावरी पाउडर ऐड करके उसको पी सकते हैं empty stomach full month. Females इसे पीरियड के फर्स्ट डे से भी यूज़ कर सकती हैं।
शतावरी आपके मेनोपॉज के सिम्टम्स को जैसे hot flashes, insomnia, night sweat, vaginal dryness, anxiety, irritability, ये सारी चीज़ों में भी हेल्प करता है और आपको सपोर्ट करता है। ये फीमेल की फर्टिलिटी को बढ़ाने के लिए काफ़ी सक्षम है। जिनको dysmenorrhoea, premature syndrome, irregular bleeding की प्रॉब्लम है, ऐसी फीमेल्स में भी शतावरी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। ये एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है जो आपकी ओवुलेशन को बढ़ाने में और एग क्वालिटी को इम्प्रूव करने में भी हेल्प करता है। बहुत से लोगों के ये क्वेश्चंस होंगे कि हम टैबलेट यूज़ कर सकते हैं क्या, पाउडर्स हमें पिया नहीं जाता है। तो टैबलेट इतने ज़्यादा इफ़ेक्टिव नहीं होते हैं। अगर आप इसके सच में बेनिफिट लेना चाहते हैं तो इसका पाउडर फॉर्म ही यूज़ करिए। सेकेंड Powerful Herb है अश्वगंधा। अश्वगंधा मेल और फीमेल दोनों की फर्टिलिटी को बढ़ाने में हेल्प करता है। स्टडीज़ में ये भी पाया गया कि जिन भी मेल पार्टनर को इनफर्टिलिटी के इश्यूज थे उनको 5 grams of ashwagandha daily intake करने के लिए दिया गया, जिसके बाद उनकी रिपोर्ट्स भी अच्छी आई, काउंट मोटिलिटी में भी इम्प्रूवमेंट आया और प्रेगनेंसी रुकने में भी उनको हेल्प मिली। साथ ही में फीमेल्स के अंदर ये कार्टिसोल हार्मोन को कम करता है और टेंशन को बॉडी से रिलीज़ करता है, स्ट्रेस हार्मोन को कम करता है, जिससे आप हैप्पी रहते हो और आपको कंसीव करने में मदद मिलती है। साथ ही में ये आपके मेनोपॉज के सिम्टम्स को कम करता है, आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम को नरिश करता है और आपके ओवुलेशन में भी हेल्प करता है। इसलिए स्टडी में ये भी पाया गया है कि अश्वगंधा का यूज़ करने से फीमेल की फर्टिलिटी भी बढ़ती है और प्रेगनेंसी रुकने में भी उनको हेल्प मिलती है। तो अश्वगंधा मेल और फीमेल दोनों को यूज़ करना चाहिए। 5 ग्राम्स ऑफ अश्वगंधा आप दोनों हस्बैंड वाइफ नाइट में आफ्टर डिनर ले सकते हैं, मिल्क या वाटर के अंदर ऐड करके। आप आधा कप पानी या दूध के अंदर 5 ग्राम अश्वगंधा ऐड करके ले सकते हैं फुल मंथ। फीमेल्स इसे पीरियड के फर्स्ट डे से भी यूज़ कर सकती हैं। बहुत से लोगों के मन में ये मिथ होता है कि थायराइड पेशेंट अश्वगंधा नहीं यूज़ कर सकते, तो ऐसा नहीं है, आप अश्वगंधा यूज़ कर सकते हैं। बस एक शर्त है कि जितनी भी डायबिटिक पेशेंट है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, आप लोगों को अश्वगंधा नहीं यूज़ करना चाहिए। तीसरा Powerful Herb है मुलेठी रूट पाउडर, जिसको इंग्लिश में लिकोराइस रूट पाउडर भी कहा जाता है। ये फीमेल्स के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है उनकी फर्टिलिटी को बढ़ाने में। Mulethi reduces testosterone level in women suffering from PCOD, यानी कि जो भी फीमेल्स पीसीओडी से सफ़र कर रही हैं उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हार्मोन काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, जो ओवुलेशन को रोक देता है और प्रेगनेंसी कंसीव करने नहीं देता। तो ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन को नॉर्मल करता है मुलेठी। तो जितनी भी फीमेल्स को इरेगुलर पीरियड का प्रॉब्लम है या पीसीओडी का प्रॉब्लम है, पीसीओएस का प्रॉब्लम है, ओवुलेशन नहीं हो रहा है, पीरियड में काफ़ी ज़्यादा क्रैम्प्स होते हैं या पीरियड से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, तो आप मुलेठी रूट का पाउडर यूज़ कर सकते हैं, आपको मार्केट में इजीली अवेलेबल हो जाएगा। ये भी आपको फाइव ग्राम्स लेना है, लेकिन ध्यान रखिए आप इसे पीरियड ख़त्म होने के बाद शुरू करेंगे। ये मेल्स के लिए नहीं है, ये फीमेल्स यूज़ कर सकती हैं। पीरियड ख़त्म होने के बाद मुलेठी रूट का पाउडर आपको एक कप पानी के अंदर फाइव ग्राम्स ऐड करके ले लेना है। आप इसका डिकॉशन बना के भी ले सकते हैं, यानी काढ़ा बना के भी ले सकते हैं। तो ध्यान रखिए इसे पीरियड ख़त्म होने के बाद ही लेना है फुल मंथ। ये मेल के लिए नहीं है, ये सिर्फ फीमेल्स के लिए है। तो ये तीन पावरफुल हर्ब्स है। अब आइए कुछ कॉमन क्वेश्चन आर के बारे में बात करते हैं जो आपके मन में उठ सकते हैं। तो आप लोगों का सबसे पहले यही क्वेश्चन होगा कि क्या हम डॉक्टर के ट्रीटमेंट के साथ ये तीन पावरफुल हर्ब ले सकते हैं। तो आपको कोशिश करना है कि आप जब भी ये पावरफुल हर्ब्स ले रहे हैं उस टाइम पे आप कोई भी डॉक्टर का ट्रीटमेंट ना ले रहे हो, क्योंकि ये आयुर्वेदिक हर्ब्स है। वैसे इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लेकिन आप जो ट्रीटमेंट ले रहे हैं उसके साथ कॉन्फ्लिक्ट कर सकता है और आपको कोई साइड इफेक्ट दे सकता है। इसलिए एक टाइम पे एक ही ट्रीटमेंट लीजिए और उसको भरोसे के साथ फॉलो करिए ताकि आपको उसके अच्छे हेल्थ रिजल्ट्स मिल सके। कुछ फीमेल्स के मन में ये भी क्वेश्चंस आ रहे होंगे कि क्या हम टैबलेट ले सकते हैं क्योंकि पाउडर का टेस्ट हमें पसंद नहीं है। देखिए, जो चीज़ कड़वी होती है ना उसके काफ़ी हेल्थ बेनिफिट होते हैं। अब तक की जर्नी में मैंने ये नोटिस किया है और जितने भी पेशेंट्स को मैंने ट्रीटमेंट दिया है उनको मैं पाउडर्स ही रिकमेंड करती हूँ, क्योंकि टैबलेट्स इतने इफेक्टिव नहीं होते हैं। तो पाउडर्स अगर आप यूज़ करते हैं तो उसके अच्छे हेल्थ बेनिफिट आपको दिखेंगे। अगर आप जल्दी बेनिफिट लेना चाहते हैं तो पाउडर ज़रूर यूज़ करिए। आप थोड़ा बहुत हनी उसमें ऐड कर सकते हैं, बट कोशिश करिए अवॉइड करने की। बट फिर भी अगर आपको उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बिटर लग रहा है तो आप थोड़ा सा हनी ऐड करके भी ले सकते हैं। टैबलेट्स मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगी, फिर भी अगर बहुत ज़्यादा दिक्कत है तो आप टैबलेट भी यूज़ कर सकते हैं। आप इन तीनों हर्ब्स को एक साथ में एक महीने में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप शतावरी, अश्वगंधा, मुलेठी यूज़ कर रहे हैं तो फीमेल्स के लिए मैं बता रही हूँ, शतावरी और मुलेठी आप मॉर्निंग में एम्प्टी स्टमक ले सकते हैं और दोनों को लेने के बीच में आप 10 से 15 मिनट का गैप रख सकते हैं। और आपको नाइट में सिर्फ एक ही बार अश्वगंधा लेना है। तो इस तरीके से आप फुल मंथ में इन तीनों हर्ब्स को ले सकते हैं। रही बात मेल की, तो मेल सुबह में एम्प्टी स्टमक शतावरी लेंगे सबसे पहले और नाइट में अश्वगंधा। तो इस तरीके से आपका भी मंथ पूरा हो जाएगा। इससे क्या होगा, फीमेल का भी रिप्रोडक्टिव सिस्टम अच्छा होगा और मेल का भी अच्छा होगा, क्योंकि कंसीव करने के लिए दोनों भी योगदान होते हैं और दोनों को अपनी फर्टिलिटी के ऊपर ध्यान देना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो में मैंने आपके साथ जो भी नॉलेज शेयर की है वो आपके लिए हेल्पफुल साबित हुई होगी। अगर आप लोग भी ये तीन पावरफुल हर्ब्स यूज़ करते हैं और आपको प्रेगनेंसी कंसीव होती है या कोई हेल्थ बेनिफिट्स आपको दिखते हैं तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइए, क्योंकि आपके पॉजिटिव फीडबैक सुनकर और देखकर मुझे काफ़ी खुशी होती है और आप लोगों के लिए नए नए वीडियोज़ बनाने में और भी अच्छा लगता है।
अगर आप बहुत सालों से इनफर्टिलिटी फेस कर रहे हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल पे आपको ढेर सारे वीडियोस मिल जाएंगे। हर एक प्रॉब्लम के ऊपर मैंने सोल्यूशन बताया हुआ है। बहुत सारी टेस्टिमनीज है जिसको आप अपने केस से रिलेट कर सकते हैं और उन टेस्टिमनीज को देखकर आप भी फॉलो करके प्रेग्नेंट हो सकते हैं। मैं आपको यही रेकमेंड करूंगी कि आप वीडियोस को वॉच करके ही प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए प्रयास करिए। अगर आप यहाँ से टिप्स फॉलो करके भी प्रेग्नेंट नहीं हो पा रहे हैं, बहुत ज़्यादा दिक्कत आपको आ रही है, आपकी एज ज़्यादा हो रही है, आपका केस काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, तो घबराइए नहीं, मैं हूँ आपके साथ। आप मुझसे पर्सनली भी कंसल्ट कर सकते हैं। कंसल्टेशन के लिए आपको मैं एक व्हाट्सअप नंबर दे रही हूँ। ये नंबर पे आपको सिंपली व्हाट्सअप करना है 9326443001। ये मेरा काफ़ी पुराना नंबर है और इसी से सभी लोग अपॉइंटमेंट भी लेते हैं। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि इसी नंबर पे आप लोग व्हाट्सअप करें और मेरी टीम आपको गाइड करेगी किस तरीके से आप अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अपॉइंटमेंट ये एक पेड कंसल्टेशन है डेफिनेटली, क्योंकि हम आपको बहुत अच्छी तरीके से गाइड करेंगे। इसके अंदर आपको डाइट प्लान देंगे, आपको कस्टमाइज ट्रीटमेंट देंगे, आपके रिपोर्ट्स को चेक करके आपको क्या प्रॉब्लम है उसके हिसाब से ही आपको पूरा customise diet plan and treatment हम देंगे, जिससे आपको प्रेगनेंसी होने में हेल्प होगी। अब तक हमारे अंडर कंसल्टेशन बहुत सारी फीमेल्स ने हेल्दीली बेबीज़ को डिलीवर किया है, जिसकी आप टेस्टिमनीज हमारे चैनल पे, इंस्टाग्राम पेज पे और कम्युनिटी पोस्ट पे भी देख सकते हैं। तो अगर आप मुझसे पर्सनली कनेक्ट होना चाहते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स है, आपका केस कॉम्प्लिकेटेड है, आपकी एज ज़्यादा है, आप टाइम ज़्यादा नहीं वेस्ट करना चाहते हैं, तो आप डेफिनेटली मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं और ट्रीटमेंट ले सकते हैं। साथ ही में आप ना heena Health Androi एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपको प्ले स्टोर पे मिलेगा। लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज ही जाके उसको डाउनलोड करिए, क्योंकि उससे आपको आपका ओवुलेशन डे पता चलता है। दिन भर में क्या-क्या ऐसे फूड आइटम्स आपको खाने चाहिए जिससे आपकी फर्टिलिटी बूस्ट होती है, उसके बारे में भी वहाँ पे फ्री में आपको डाइट चार्ट दिया जाता है। तो ये भी काफ़ी हेल्पफुल है आप लोगों के लिए और ये ऐप फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आप सभी डाउनलोड कर सकते हैं और कंसीव करने के लिए प्रयास कर सकते हैं। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।